बहुत दुखताई ख़वर पंजाब के संगरूर जिले से आ रही है जहांके लोगोवाल में आज एक सकूल वैन जलकर राख हो गई वैन में आग लगने से चार बच्चों की जलकर मोत हो गई जबकि कई बच्चे घायल हो गए संगरूर के लोगोवाल में स्थितिक नीजी स्कूल की यह वैन बताई जा रही है छुट्टी होने के बाद वैन बच्चों को घर चोड़ने जा रही थी वैन में करीब 12 बच्चे सवार थे बताया जा रहा है कि छुट्टी के बाद वैन स्कूल से थोड़ी दूर गई थी कि अचानक आग लग गई बगल से गुजर रहे एक शक्स ने आग देखी और उसने बच्चों को वैन से निकालने में मदद की पुलिस ने बताया कि यह हादसा लोंगोवाल चिद सामचार रोड पर हुआ कहा जा रहा है कि घटना के वक्त वैन में 12 बच्चे मौजूद थे जब गाड़ी में आग लगी तो आसपस खेतों में काम कर रहे लोगों ने बच्चों को बाहर निकाल लिया हलांकि चार बच्चे अंदरी फसे रह गए जिससे उनकी जलकर मौत हो गई इस घटना के बाद लोगों ने परशाचन और सकूल परवंदन के खिलाफ जमकर नारेवाजी की वहीं इस मामले में पंजाब के मुख्य मंतरी द्वारा शान तक मौवजे के एलान की घोशना कर दी गई उदर आमादमी पार्टी के सांसत बगवंत मान ने घटना स्थल पर पहुंच कर दुख का इजहार किया इस बहुत ही बार्गनाथ बात्सा है इस बहुत बड़े बंदे बनोंदे सुपने लेंसी जाटे सुपने जड़े ने उसारे तरह तरह रही रही परशाचनी के तिल की समझने होंगे की बैन जड़ी उदी हालती नहीं इस बार्गनाथ जड़ी पाइट है तो अनुचलाने है